अगर आपको अच्छी क्वालिटी के बीज चाहिए तो आप गार्डन दोस्त की वेबसाइट एक बार ज़रूर विज़िट कर सकते हैं। इम्पोर्टेड क्वालिटीज़ जो होती हैं नर्सरी मैन के द्वारा यूज़ किए जाते हैं बीज, वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। So please visit once.
Hello दोस्तों, once again welcome back to my YouTube channel. और आज मैं आपको रेनेंकुलस की केयर के बारे में बताऊंगा। और अभी जो जाके मेरे फ्लावर्स खिले हैं, क्योंकि ये मैंने सभी जो पौधे हैं ये मैंने बीज से अंकुरित करवाए हैं और इनके जो बीज हैं उनका जो नाम था रनंकुलस ब्लूमिंग डेल टू सकाता की वैरायटी थी, जो जापान के बीज होते हैं। और ये दोस्तों जो बीज थे ये मैंने नवंबर के फर्स्ट वीक में लगा दिए थे और उसके बाद ये पूरे एक महीने बाद जाके ग्रो हुए थे, जर्मिनेट हुए थे। इनका जो जर्मिनेशन टाइम है वो थोड़ा सा ज़्यादा होता है। जो रनंकुलस के फूल होते हैं दोस्तों वो रोज़ जैसे दिखते हैं, जैसे गुलाब का पौधा होता है उससे भी ज़्यादा इसमें पेटल्स होती हैं। और इसकी जो प्रोपेगेशन होती है वो दो या तीन तरह होती है। एक तो आप इसके बीज लगा सकते हैं और दूसरे आप इसके कॉर्म्स भी सेव कर सकते हो। जो जो इसकी जड़ें होती हैं उनको हम कॉर्म्स बोलते हैं और इनके आप जो कॉर्म्स हैं वो आप अक्टूबर में लगा सकते हैं और उससे ज़्यादा आपका हेल्दी पौधा बनेगा अगर मैं कंपेयर करूं सीड से। पर बीज से ग्रो करने का मुझे एक फ़ायदा लगा है, जो इसकी फ्लावरिंग होती है बहुत ज़्यादा यूनिफॉर्म होती है और बहुत बड़े-बड़े फूल आते हैं। जहां मैंने इसके ट्यूबर्स जिनको हम कॉर्न्स बोलते हैं उनके उनसे भी मैंने लगा के देखे हैं, बहुत छोटे-छोटे से फूल आते हैं पर आते ज़्यादा हैं। पर ये मुझे ज़्यादा अच्छी लगी वैरायटी, इसलिए आप बीज से ग्रो करने की कोशिश करें। और एक तो इसकी जो दोस्तों कॉस्ट होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, जैसे हंड्रेड रुपीज़ से ये शुरू होता है, कहीं कई जगह पे चालीस रुपए का भी मिल जाता है जो छोटा पौधा होता है, पर मुझे ये यहाँ से one fifty to hundred rupees का ही मिलता है। इसलिए मैं हमेशा घर पे जो इसके बीज हैं वो ग्रो करने की कोशिश करता हूँ। और इसके जो दोस्तों क्लाइमेट सूटेबल होता है, इसको बहुत ज़्यादा ठंड चाहिए होती है। एक तो होती है जो हमारे इंडिया में अक्टूबर से पड़नी शुरू हो जाती है, पर इसको नवंबर से दिसंबर की जो ठंड है वो बहुत ज़्यादा पसंद है। इसलिए आपने देखा होगा नर्सरीज़ में उस वक्त ये अवेलेबल होते हैं, क्योंकि उस वक्त ये ग्रो करना थोड़ा सा ज़्यादा शुरू कर देते हैं। और जब भी आप इसको ग्रो करें, इसको जो फर्टिलाइज़र देना चाहिए उसके बारे में भी आपको मैं बताऊंगा। पर सिंपल मैं आपको ये भी चीज़ बताना चाहूँगा, इनको पानी कम से कम दें जितना इनकी ज़रूरत है, क्योंकि ये फंगस को बहुत ज़्यादा तेज़ी से पकड़ते हैं। और इनकी जो रूट बॉल होती है, जहाँ से ये अपने जो न्यू शूट्स हैं निकालनी शुरू करते हैं, आप कह सकते हैं, वहाँ से इनकी ब्लैक शूट्स होने लग जाती हैं, जो कि फंगस प्रॉब्लम होती है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, इसको सनलाइट भी ठीक ठाक ही पसंद है, ज़्यादा आपको सनलाइट में नहीं रखना चाहिए। वैसे मैंने तो फुल सनलाइट में ही रखे हुए थे, पर काफ़ी जगह पे जैसे मेरे यहाँ पे टेम्परेचर फिर भी सही रहता है, पर काफ़ी जगह जैसे जयपुर या राजस्थान वाले इलाके में वहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ धूप पड़ती है, इसलिए वहाँ पे आप थोड़ा सा इसको सनलाइट से बचा के रखें तो ज़्यादा बेहतर है। जो सर्दियों की सनलाइट होती है, जैसे जनवरी के बाद जो हमारे यहाँ पे आने लगती है जो धूप है, उनसे आपको बचाना पड़ेगा और आपका पौधा अच्छे से ग्रो करेगा। अगर मैं बात करूँ इसके फर्टिलाइज़र की, जो मैं इसको थ्रू आउट फर्टिलाइज़र देता आ रहा हूँ जो है DAP। DAP मैं आपको हर एक वीडियो में बताता हूँ, अगर आप रेगुलर व्यूअर्स हो आपको पूरी तरह से अभी तो मालूम पड़ गया होगा मैं DAP क्यों यूज़ करता हूँ, क्योंकि इसमें रूट ग्रोथ है बहुत अच्छे से होती है प्लांट की। डायमोनियम फॉस्फेट इसमें एक केमिकल कंटेंट होता है जो कि हमारे प्लांट्स की रूट ग्रोथ को अच्छा करता है। और ऑब्वियसली अगर जब आप रेनेंकुलस ग्रो करते हो इसकी रूट ग्रोथ है, जैसे कॉर्म्स बनते हैं इसके, उसको ज़्यादा हमें दे देखना चाहिए, उसकी केयर करनी चाहिए। इसलिए हम इसमें जो रूट्स वाला फर्टिलाइज़र है DAP ही डालेंगे, जिसके साथ इसकी ओवरऑल ग्रोथ है वो बहुत अच्छे से होती है। और आप ये देखेंगे इसमें पत्ते कम हैं, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है। काफ़ी जो रेनेंकुलस है कभी कभार बहुत ज़्यादा पत्ते निकालते हैं, निकालते रहते हैं और उसके बाद जब फूल आते हैं बिल्कुल छोटे से आते हैं, जिसका हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। इसलिए अगर ज़्यादा पत्ते हैं इसके पत्ते आपको तोड़ने चाहिए और आपको फूल पे ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए। उसके साथ क्या है, पेटल्स का जो नंबर है वो इंक्रीज़ होता रहता है। और एक चीज़ और, अगर आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालना चाहते हो, क्योंकि मेरे जैसे सभी ऑर्गेनिक केमिकल नहीं यूज़ करते, ऑर्गेनिक भी यूज़ करते हैं, उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट इस पॉट में डाल सकते हैं। या फिर आप क्या कर सकते हैं, जैसे वर्मी कंपोस्ट को कोई एक कपड़े में बांध के आप उसको एक या दो दिन के लिए एक पाँच लीटर के पानी वाली अगर आपके पास बाल्टी है उसमें रख सकते हैं। जब उसका कलर चेंज हो जाएगा उसका आप एक एक मग सभी पौधों में दे सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट टी हम जिसको कहते हैं, वो आपके पौधे बहुत अच्छे से चलेंगे और उनको सभी न्यूट्रिशन मिलेगा। ये जो प्रोसेस है DAP और वर्मी कंपोस्ट वाला, ये आप 10 से 15 दिनों बाद दोहरा सकते हैं। और रनैनकुलस में दोस्तों बीज जो बनते हैं बहुत ही ईजिली बन जाते हैं। अगर आपको इसके बीज भी चाहिए तो आप पॉलिनेशन इनकी कर सकते हैं, बहुत ही ईजी है। सो, यही थी दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपको रनैनकुलस के बारे में बतानी थी। कुछ खास इस प्लांट में नहीं करना पड़ता, जो मैंने आपको चीज़ें बताई हैं उसके साथ आपका पौधा बहुत अच्छे से बढ़ेगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा। अभी लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है, सिर्फ मैंने आपको वीडियो दिखाई है। अगले सीज़न में अगर आप लेकर आओगे तो आप ऐसे इनको ग्रो कर सकते हो, चाहे बीज के थ्रू भी आप इसके अच्छे प्लांट्स ले सकते हो। So thank you for watching.